नमस्कार दोस्तों, सऊदी अरब के शेखों की ज़िंदगी के बारे में तो आपने सुना ही होगा। ये शेख पैसों को पानी की तरह बहाते हैं। इसका अंदाज़ा आप हाल ही में प्रकाशित हुई नई किताब Blood and Oil में छपी बातों से लगा सकते हैं। इस किताब में सऊदी के होने वाले भावी राजा Mohammed Bin Salman की ज़िंदगी के बारे में कई खुलासे किए गए। इसमें बताया गया कि राजकुमार को 33 अरब की याच घूमने और पार्टी करने के लिए मिली है। साथ ही उनका आलीशान महल हर सुख सुविधा से भरा है। राजकुमार के नाम एक पर्सनल आइलैंड भी है, जहां वो अपने दोस्तों के साथ पार्टी करते हैं। इस किताब में खुलासा किया गया है कि कैसे एक बार राजकुमार सलमान अपने प्राइवेट आइलैंड पर 150 लड़कियों के साथ पार्टी करते हुए पकड़े गए थे। पार्टी में राजकुमार के कुछ दोस्त भी शामिल थे। रिपोर्ट के मुताबिक इस पार्टी में सभी मॉडल्स लड़कियां ब्राज़ील, रूस और मालदीव से बुलाई गई थी। ये पार्टी एक या दो दिन नहीं बल्कि एक महीने तक चली थी और इसे 2015 में आयोजित किया गया था। ये पार्टी राजकुमार सलमान के प्राइवेट आइलैंड पर आलीशान महल में हुई थी। पार्टी में आई सभी मॉडल्स यहाँ हर गेस्ट की और हर ज़रूरत का ध्यान रखती थी और उनके सारे काम भी करती थी। लेकिन अचानक इस पार्टी की भनक लोकल मीडिया को लग गई और उन्होंने राजकुमार की अय्याशी के किस्से छापने शुरू कर दिए, जिसके बाद पार्टी समय से पहले ही खत्म करनी पड़ी। किताब के मुताबिक इस पार्टी में करीब 21 अरब 96 करोड़ 77 लाख रुपए खर्च किए गए थे। जी हाँ, पार्टी में सभी मेहमानों को शराब से लेकर टॉप मॉडल तक दी गई थी। वहीं इन मॉडल्स को भारी भरकम फीस पर हायर किया गया था। इस दौरान ये मॉडल्स ही महल के सारे काम करती थी। पार्टी को सीक्रेट रखने के लिए यहाँ मोबाइल के इस्तेमाल पर पूरी तरह बैन लगाया गया था। बता दें कि राजकुमार सलमान अगले 10, 20 या शायद 30 साल तक राजा नहीं बनेंगे, लेकिन ताज के अगले वारिस वो ही है। फिलहाल वो राजकुमार के अलावा देश के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर है, लेकिन किताब में ऐसी बातें सामने आने के बाद पूरी दुनिया में इसकी चर्चा हो रही है। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि देश और दुनिया की तमाम अनोखी खबरें हम आपके लिए लाते रहें।